का कलेक्शन पिछले कुछ महिनों से लगातार बढ़ा है अप्रेल महिने में GST कलेक्शन ने फिर से नया रिकॉर्ड बनाया बीते माँ GST से सरकारी खजाने को रिकॉर्ड एक लाख सरसट हजार पांत सो चालिस करोड रुपे हासिल हुए जो किसी भी एक महिने में अब तक का सबसे ज्यादा कलेक्शन है इस तरह सरकार के लिए नया वित्तवर्ष की शुरुवात चांदार हुई है देश में बिजनस एक्टिविटीज तेजी से रिकवर हो रही है अप्रेल महिने के दौरान GST कलेक्शन का एक और रिकवर्ड बना है 20 अप्रेल को 9,58,000 ट्रांजेक्शन से सरकार को रिकवर्ड 57,847 करोड रुपे का GST कलेक्शन प्राप्थ हुआ ये किसी एक दिन में GST कलेक्शन का सबसे बड़ा आकड़ा है मंत्राले के अनुसार मार्श 2022 में ईवे बिल 7.7 करोड ईवे बिल जनरेट हुए फरवरी 2022 के 6.8 करोड की तुलना में 6.80,000,000 की तुलना में करीब 13 फीसदी जादा है पहली बार GST कलेक्शन देड़ लाग करोड के पार वित्मंत्राले ने साथ में ये भी बताया कि सरकार ने पहले ही इंटिग्रेटड GST से सेंटरल GST में 33,423 करोड रुपए और स्टेट GST से 26,962 करोड रुपए का सेटलमेंट कर चुकी है इस तरह रेगुलर सेटलमेंट के बाद अप्रेल 2022 में केंदर सरकार और राज्य सरकारों का कुल राजस्व सेंटरल GST से 66,582 करोड रुपए और स्टेट GST से 68,755 करोड रुपए रहा ऐसा पहली बार हुआ है कि जब ग्रॉज GST कलेक्शन देड़ लाग करोड रुपए के पार निकला एक महिने पहले इतना रहा था GST का कलेक्शन वित्यमंत्राले के आकलों के अनुसार अप्रेल 2022 में एक महिने पहले यानि कि मार्च 2022 के महिने की तुलना की जाये तो 25,000 करोड रुपए ज़ादा GST का कलेक्शन हुआ मार्च 2022 में सरकार को GST से 1,42,95 करोड रुपए प्राप्थ हुए थे जबकि अप्रेल 2022 में GST से जो रकम हासिल हुई वो साल भर पहले यानि अप्रेल 2021 की तुलना में 20 फी सती ज़्यादा है ऐसे बना सबसे ज़्यादा GST कलेक्शन का रिक़ॉड आक्रों के अनुसार अप्रेल 2022 में सरकार को सेंटरल GST से 33,169 करोड रुपए प्राप्थ हुए स्टेट GST से 41,973 करोड रुपए वही इंटिग्रेटड GST से 81,949 करोड रुपए प्राप्थ हुए इंटिग्रेटड GST में सामानों के आयाज से प्राप्थ 36,705 करोड रुपए का कलेक्शन भी शामिल है सरकार को सेंट से 10,649 करोड रुपए प्राप्थ हुए इसमें सामानों के आयाज से मिले 857 करोड रुपे भी शामिल है इस तरह अप्रेल 2022 में करीब 168,000 करोड रुपे के GST कलेक्शन का रिकॉर्ड बना है बिजनस डेस्क